व्यक्ति भावुक तो हो, किंतु उस भावुकता से संप्रेषित होकर निर्णय नहीं ले। व्यक्ति जागृत हो किंतु उस जागृति का फायदा नहीं उठा पा रहा हो, तो वहां पर वो कहीं न कहीं खुद के लिए अपनी अप्रोच में ही, अपनी पर्सनैलिटी में ही एक नेगेटिविटी को लेकर आता है। कर्क राशि के जातक भावुक भी होते हैं, ऊर्जावान भी होते हैं। 24 में से 18 घंटे आप लगातार मेहनत करवा लीजिए, रुकने और थकने वाले नहीं होते। किंतु इनको सेल्फ मोटिवेशन की जो स्थितियां हैं वो कम नज़र आती है। जब लोगों के द्वारा मोटिवेशन मिलता है तो ये बहुत अच्छे से कार्य कर पाते हैं। मैं कर्क राशि के जातकों की यहाँ पर चर्चा कर रहा हूँ। एक बात को हमेशा मूल मंत्र की तरह आपको साथ में लेकर चलना चाहिए कि निर्णायक मौकों के ऊपर सेल्फ मोटिवेशन का जो प्रोसेस है उसको आप लगातार आगे बढ़ाने का कार्य करें। जब लोगों के द्वारा आपको नेगेटिविटी मिल रही है तो अपने पास्ट के एक्सपीरियंसेस के अंदर झांकें कि मैंने ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल किया है और जैसा ये व्यक्ति विशेष मुझसे कह रहा है ऐसा मेरा व्यक्तित्व है नहीं, मुझे चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। ये मूल मंत्र कई बार अपने साथ में रखना होता है। मैं यहाँ नवंबर 2020 का मासिक राशिफल लेकर हाजिर हुआ हूँ। ग्रहीय व्यवस्थाओं के परिवर्तन की चर्चा करेंगे और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। चंद्रमा प्रतीकात्मक तौर पर यहाँ कर्क राशि स्थान में ही दिखाए गए हैं, तो वहीं शुक्र की जो स्थितियां हैं लगभग लगभग एक पखवाड़े और दो दिन ऊपर 16-17 दिनों के लिए नीचस्थ स्थितियों में चलने वाली होगी और उसके बाद में यहाँ पर चतुर्थ भाव में स्वराशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे, जहां मालव्य योग भी बनेगा। बुध और शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग भी 12 से 13 दिनों के लिए बनने वाला होगा। चतुर्थ भाव में सूर्यदेव की स्थितियां आप देखें कि 16 नवंबर तक नीचस्थ स्थितियों में गतिमान रहेगी और उसके बाद ये ग्रह भी पंचम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, जहां सूर्य केतु का ग्रहण दोष बनेगा। तो वहीं बुध 28 नवंबर तक फोर्थ हाउस में ही रहने वाले हैं। केतु पंचम में तो राहु पराक्रम भाव में। मैंने जब राहु और केतु परिवर्तन की चर्चा की थी तो कहा भी था कि जो राहु का ही परिवर्तन है सर्वश्रेष्ठ स्थितियां कर्क राशि के जातकों के लिए ही निर्मित कर रहा है। तो वहीं सिक्स्थ हाउस में देवगुरु बृहस्पति 20 दिनों के लिए, 1 नवंबर से जो 20 नवंबर की मैं बात करूं तो यहाँ धनु में ही चलायमान रहेंगे। अपने 13 महीनों का जो अंतराल है उसको 20 नवंबर को मूल त्रिकोण से समाप्त करके यहाँ नीचस्थ स्थितियों में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर शनिदेव शश योग का निर्माण करते हुए पहले से ही यहाँ सप्तम भाव में चलायमान है और वहां इनसे सम रहने वाले ग्रह देवगुरु बृहस्पति नीचस्थ स्थितियों में यहाँ चलते चले जाएंगे। ये प्रमुख आधार यहाँ सप्तम भाव का बन रहा है। तो वहीं आप देखें कि नाइन्थ हाउस की जो पोजीशन है यहाँ पर 14 नवंबर के बाद से मंगल मार्गी हो चुके होंगे। ये भी एक प्रमुख स्थिति यहाँ पर है। तो हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर प्रथम भाव के साथ में। आप देखें कि जब शनिदेव का दृष्टि निक्षेपण आपको स्थायित्व दे रहा हो, प्रत्येक सोच में एक सम्यक आधार दे रहा हो। आप किसी व्यक्ति की चकाचौंध को देखकर उसके साथ में जुड़ने का निर्णय नहीं लेते, उस व्यक्ति की ऊर्जा के भाव क्या है, वो किस तरह से समर्पित होकर हमारे साथ में कार्य करने वाला होगा, या हम किस तरह से समर्पित होकर उस व्यक्ति के साथ में कार्य कर सकते हैं। शनिदेव वो प्रवृत्तियां आपको देंगे। तो 20 नवंबर की बात से वैसे तो इस विषय की लंबे समय तक चर्चा होगी कि देवगुरु बृहस्पति नीचस्थ हो चुके हैं। अगर आप मन में भय को व्याप्त करना चाहते हैं तो ये सिर्फ एक शब्द आपके लिए बहुत है कि बारह ही भावों में सबसे अधिक कारकत्व को प्राप्त ग्रह देवगुरु बृहस्पति नीचस्थ हो रहे हैं, और वो भी मंद चाल के अधिपति शनिदेव के साथ सप्तम भाव में रहेंगे जो कि व्यापार भाव है। किंतु दूसरे आधार के ऊपर यही ग्रह अपने उच्च राशि स्थान को देखते हुए यहां अनंत ऊर्जा के स्रोत को आपको देने वाला होगा और साथ में ही आपके व्यक्तिगत पराक्रम में वृद्धि होगी। यही समय आपके लिए पूर्णकालिक स्तर के ऊपर कामकाज में जो स्थायित्व आना चाहिए, आप इमोशंस के साथ में चलें, किंतु इमोशंस के द्वारा कोई भी व्यक्ति आपको ठगने वाला नहीं हो, ये ताकत आपके भीतर बहुत अच्छे से निकलकर यहां पर आने वाली होगी। तो इसी वजह से जो ये देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां हैं, ये भी आपके आत्मविश्वास में, आपके विश्वास में, मन के भीतर की जो कुंठाएं थी उन सबको एक तरफ करके निर्बाध गति के साथ में लेकर चलने वाली होगी। सिर्फ और सिर्फ अपनी सोच के साथ में नकारात्मक होते चले जाना, अपनी सोच के साथ में स्वयं को शून्य करते चले जाना, कहीं का भी इस तरह आधार नहीं है। इस बात को बहुत अच्छे से समझिएगा कि ये समय आपके आत्मविश्वास में भरसक वृद्धि लेकर आ रहा है। व्यापारिक जीवन में निर्णय ले सकते हैं और वहीं नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन की और भी आप अपनी पूरी सजगता के साथ में जाने का कार्य कर सकते हैं। तो वहीं द्वितीय भाव की मैं चर्चा करता हूं, ये एक प्रमुख स्थिति है। धन भाव के अधिपति जो हैं यहाँ चतुर्थ भाव में 16 दिनों के लिए नीचस्थ रहेंगे, किंतु बुध और सूर्य का बुधादिति भी यहां पर बनने वाला होगा। तो साथ ही साथ में यह भी नोट करने लायक बात है कि जो यहां पर द्वितीय भाव के साथ में 3-11 का सूर्य का संबंध बनेगा, यहां आपके लिए धनागमन तो रहेगा, किंतु कहीं ना कहीं खर्चे भी लगातार जुड़ते चले जाएंगे। और इस बात को भी याद रखना होगा आपको कि जो धनागमन हो रहा है वो कहीं पर भी आप भूमि के साथ में निवेश करना चाहते हैं तो बहुत सावधानी बरतिएगा। व्यक्ति के लिए फाइनेंशियल फ्लो आता है और वो बहुत अच्छी अप्रोच के अंदर आता है, इंस्टेंट बेस के ऊपर आता है। आप अपनी प्रवृत्तियों के साथ में चलते हैं, कोई ना कोई इमूवेबल एसेट में आप निवेश करने वाले हो जाते हैं, उससे बचना होगा। व्यापारिक जीवन के अंदर ये समय विशेष आपके लिए संकेत के माध्यम से धनागमन और कर्मशीलता दोनों को बहुत अच्छे से लेकर आ रहा है। कुटुंबी जनों के साथ में जो आपका सहयोग है वो लगातार यहाँ पर बना रहेगा। हालांकि आप थोड़ा सा लोगों का डोमिनेशन भी फील करने वाले होंगे, किंतु जो ये 16 नवंबर का बाद का समय है और जब सूर्य देव यहाँ पंचम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, आप इस बात पर गौर करें कि जो वाणी भाव के अधिपति है वो ज्ञान के भाव में प्रवेश करने वाले होंगे। मोक्ष कारक ग्रह केतु यहाँ पंचम में ही चलायमान रहेंगे। ग्रहण दोष जरूर बनेगा, किंतु आपकी वाणी सार्थकता को लेकर चलने वाली होगी। अगर 16 से 30 नवंबर के मध्य कोई भी महत्वपूर्ण इंटरव्यू आपके सामने आ रहा है, वहां सफलता की अवश्यंभावी स्थितियां आपके लिए बनी रहेंगी। इस बात को याद रखें। किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हालांकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन की चर्चा पंचम के साथ में है, किंतु यहां मैं जोड़कर बात कर रहा हूं, आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस रहेंगे। धनागमन में वृद्धि, किंतु निवेश के पहले बहुत ज़्यादा सोचना, वाणी संबंधित कार्यों में धैर्य के साथ में चलना भी आपके लिए आवश्यक। तो वहीं थर्ड हाउस की अगर मैं यहां पर चर्चा करूं तो सर्वप्रथम आप ये देखिएगा कि शुक्र की स्थितियां नीचस्थ जरूर हैं, किंतु दूसरे आधार पर आपको यह भी देखना होगा कि ये भी अपने उच्च राशि स्थान को देख रहे हैं और मंगल यहां निरंतर तौर के ऊपर इनके पराक्रम में वृद्धि कर रहे हैं। तो इसी वजह से कॉरपोरेट कल्चर के अंदर आप हैं और शुक्र जब 10 नवंबर के बाद से एक तरह से स्वराशि अभिलाषी हो चुके होंगे, तो उस स्थिति के अंदर आप ये देखिएगा कि आपके लिए जो प्रमोशन लंबे समय से अटकी हुई थी वो वृद्धि की ओर जाएगी। मेरे पास में इसका एक प्रमुख कारण यह भी है कि देवगुरु बृहस्पति की भी जो स्थितियां हैं वो 20 नवंबर के बाद से यहां पराक्रम को सहयोग देने वाली होगी, बुध के राशि स्थान को सहयोग देने वाली होगी। बुध अपना संचरण शुक्र के राशि स्थान के भीतर लेकर चल रहे हैं। एक तरह से जो ये परिवर्तन आप थर्ड और फोर्थ का देख रहे हैं, आप प्रमोशन के लिए एक हकदार व्यक्तित्व हैं, तो स्वयं को रोकने का प्रयास बिल्कुल भी मत कीजिएगा। शंकाओं के समाधान इसी बात में यहां पर निहितार्थ हैं कि आप अपनी ऊर्जा को महसूस करें और जो भी उच्च अधिकारी हैं उनके सामने अपनी बात को रखने वाले हों कि हाँ, जो मैंने लंबे समय तक जो परफॉर्म किया है अब उसके परिणाम मेरे सामने आने चाहिए। वही स्थितियां रहेंगी और वही महत्वाकांक्षाओं के ऊपर आप नियंत्रण स्थापित करके चलिएगा। साथ में ही भाइयों और मित्रों के साथ में संबंधों में तलखियां नहीं आने वाली हो। आप कंठ संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, कुछ सेटबैक्स आपको मिल सकते हैं, अपनी ऊर्जा को निरंतर बनाए रखें। तो वहीं चतुर्थ भाव में आप देखें, जो ये 16-17 नवंबर के बाद का अंतराल है, जब मालव्य योग बन चुका होगा, तो आपके लिए जो सबसे प्रमुख स्थिति है मटीरियलिस्टिक लग्जरी के अंदर वृद्धि होगी। भौतिकता की जो प्राप्ति होती है वो कहीं ना कहीं मन को एक अलग संबल और खुशी देने वाली भी होगी। तो वहीं चमक दमक संबंधी कामकाज में आपके लिए उसके बाद वृद्धि के संकेत रहेंगे। हृदय संबंधी रोगों का आप ध्यान रखिएगा और वहीं अगर आप कमीशनिंग संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़ाव और हस्तक्षेप रखने वाले होते हैं, परिणामों की सार्थकता रहेगी, किंतु मानसिक सुख के अंदर थोड़ी सी कमी रहने वाली है, उससे खुद को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। माता के साथ संबंधों में थोड़ी बहुत गफलतें पैदा हो सकती हैं, तो वहीं कॉमर्शियल व्हीकल या किसी भी व्हीकल संबंधी कामकाज, इंश्योरेंस इंडस्ट्री के साथ में आपका जुड़ाव है, बुध की ये पोजीशन आपको बेनिफिट देने वाली रहेगी। बृहस्पति की भी स्थितियां कहीं ना कहीं सहयोग आपको दे रही है, तो इसी वजह से वहां पर भी बेटर इंडिकेशंस आपके लिए लगातार बने हुए हैं।
पंचम भाव की अगर मैं चर्चा करता हूं तो सूर्य देव आप यहां पर देखेंगे कि 16 नवंबर के बाद से यहां पंचम भाव में चलने वाले होंगे। अगर आप टेक्निकल एजुकेशन में भी इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के साथ में चलने वाले हैं, सोलर संबंधी किसी भी स्टडी को कर रहे हैं, वहां आपके लिए बहुत अच्छे बेनिफिट हैं। कोई भी लंबे समय से परीक्षा के अंदर आप सफल नहीं हो पा रहे थे, इंजीनियरिंग के लास्ट ईयर में चल रहे हैं, एमबीए के साथ में है, मेडिकल फील्ड के अंदर हैं और बिल्कुल थ्रेशोल्ड के ऊपर हैं, एक बैग बार बार परेशान कर रही है। केतु की स्थितियां, क्योंकि केतु मंगलवत फल करने वाले होते हैं, मंगल की राशि में ही है, इस पूरे ही महीने जो आपका सपोर्ट है वो आपको एक इंस्टेंट अप्रोच के ऊपर बेनिफिट देने वाला हो सकता है, जिसके आधार पर आप निरंतर गतिमान भी होते चले जाएंगे। कहीं पर भी चिंतित और विचलित होने की आवश्यकताएं आपको नहीं है। वहीं जो संतान के साथ में जुड़ने की स्थितियां होती है वहां थोड़ी सी कमी आपके लिए बनी हुई है। आकस्मिक धन लाभ का क्षेत्र विशेष आपको फैसिनेट जरूर करेगा, किंतु बहुत ज़्यादा सफलताओं के साथ में खुद को लेकर चलने की आशा अपेक्षा आप नहीं रखें। संतान पक्ष के साथ में जो दूसरा पहलू जुड़ा होता है यानी परिवार की वृद्धि, तो आप देखें कि अगर इनिशियल बेस में आपने कंसीव किया है 16 या फिर उसके पहले के वीक्स की पोजीशंस के साथ में आप चल रहे हैं, तो जो कई बार यात्राएं होती है उसको टालना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिल्कुल इनिशियल लेवल पर ही आप हैं, यात्राओं को टालें, कामकाज में जितनी हो सके उतनी कमी रखें, प्रॉपर मेडिकेशंस के साथ में चलें, खान पान आहार व्यवहार का बहुत ज़्यादा ख्याल आप यहाँ पर रखिएगा। तो वहीं सिक्स्थ हाउस की चर्चा करता हूं तो आप यहां पर देखिएगा कि जो विदेश संबंधी कार्यों के साथ में आपके लिए रुपए पैसे का अटकाव होता है वो 1 से 20 नवंबर तक सॉल्यूशन की ओर जा सकता है। इसके पीछे वजह क्या है? ऋण स्थान में देवगुरु बृहस्पति और साथ ही साथ में जो द्वादश जहां से हम विदेश संबंधी गतिविधियों को देखने वाले हो जाते हैं, वहां पर जब इनकी दृष्टि रहेगी तो आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस को देने वाली होगी और विदेश के साथ किसी भी कामकाज को करने के लिए आपको पूंजी में निवेश की या फिर किसी भी तरीके से बढ़ने की आवश्यकता है, ये टाइम वहां पर भी आपके लिए बहुत अच्छे से सपोर्टिव रहने वाला है। ये भी एक प्रमुख आधार। तो वहीं पर डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ प्रॉब्लम कर सकता है, उसमें भी आप देखिएगा कि 10 से 20 नवंबर तक आपको अपने खान पान पर त्योहारी समय अंतराल के अंदर हम जितना सजग अपने लिए खान पान के साथ में रहने वाले होंगे, यानी कि हम इस त्यौहार की पूरी ही खुशियों को अपने साथ में लेकर चलें, लेकिन जो भी हम एक तरह से अपने लिए आहार की स्थितियां रख रहे हैं उसके साथ में एक नियंत्रण भी लगातार बना रहे। आंतों संबंधित समस्याएं पहले से परेशान कर रही थी तो उसके हमको एक तरह से डिजायर्ड अप्रोच के अंदर समाधान की तरफ जरूर जाना चाहिए। शत्रु यहाँ बिल्कुल भी हावी नहीं होने वाले हैं, वहां से आप निश्चिंत रहें, भले कलीग्स हैं या व्यापारिक जीवन के कॉम्पिटिटर्स।
सप्तम भाव शश योग बन रहा है, तो सबसे पहले पुरानी भूमि संबंधित कामकाज के साथ में कोई भी रुपए पैसे का अटकाव आपको परेशान कर रहा था, मानसिक स्तर के ऊपर एक एंग्जाइटी बनी हुई थी जो कोई भी सॉल्यूशन आपके सामने नहीं रख रही थी, यहां पॉजिटिव अप्रोच आपके लिए रहेगी। स्टील उद्योग, बिल्डिंग मटेरियल संबंधी कामकाज, ऑयल संबंधी कोई भी कार्य विशेष क्षेत्र, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्टेशन, ऑटोमोबाइल संबंधी कोई भी कामकाज, वहां पर आप जितने अच्छे से स्वयं की स्थितियों को लेकर चलेंगे उतना ही आधारभूत स्तर के ऊपर आप खुद के लिए ग्रोथ के प्रोस्पेक्ट्स को भी एस्टेब्लिश करते चले जाएंगे। तो वहां आपके लिए कोई दिक्कत नहीं, किंतु 20 दिनों के लिए जो शुरुआत के हैं, आपको गृहस्थ जीवन के अंदर डोमिनेट करने से मैं ही सही हूं इस बात को रखने से बचना चाहिए। अगले की जितनी आप सुनेंगे उतना ही रिश्तों में आप मधुरता को रखने वाले होंगे। हम क्या चाहते हैं, जीवन सिर्फ इसी से नहीं चलता, अगला क्या चाहता है और अगला किस तरह से हमसे जुड़ सकता है, उसकी मंतव्य और मंशाएं क्या है, ये भी सोचना समझना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। आप ऑब्जर्वेशन अपने कामकाज के साथ में लगाएं, किंतु अपने ऑब्जर्वेशन का एक लेवल अगले की खुशियों को कैसे बढ़ाया जा सकता है उसके लिए भी ज़रूर लगाते चले जाइएगा। व्यापारिक साझेदारियों के अंदर जो 16 से 30 नवंबर तक का समय अंतराल है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो वहीं अष्टमेश की स्थितियां यहां सप्तम भाव में है, इसी वजह से व्यापार में कुछ हिडन प्रॉब्लम्स आएंगी, किंतु अपने साथ में समाधान के स्तर को भी लेकर आने वाली होगी। रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज में कुछ डिस्ट्रैक्शंस आ सकते हैं। मेटल संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, बहुत ज्यादा धैर्य रखिएगा। तो वहीं पर लंबे समय से कोई कार्य लंबित था और उस व्यक्ति विशेष से हमारी कुछ कहा सुनी हो रखी थी, समाधान नहीं आ पा रहे थे, यहाँ एब्रप्ट अप्रोच के अंदर जो स्थितियां चल रही थी उसके सार्थक समाधान आपके लिए मौजूद हो सकते हैं। और वहीं अगर आप किसी भी हिडन टैलेंट के साथ में लंबे समय से चले हैं जहां आपको सफलता नहीं मिल पाई है, याद रखिएगा कि जो 16-17 नवंबर को शुक्र का परिवर्तन है, 20 नवंबर को देवगुरु बृहस्पति का परिवर्तन है, वो आपके लिए ऐसे कार्य क्षेत्र में एक एक्सप्लोर करने का मूवमेंट आसानी से दे सकता है। वहीं भाग्य भाव की अगर मैं चर्चा करता हूं, मंगल आपके भाग्य को कर्मशीलता के साथ में जोड़ रहे हैं। जब भी दशमेश होकर कर्म के अधिपति नवम भाव में हो, बृहस्पति के राशि स्थान में हो, मंगल के साथ में यही पोजीशंस जोड़कर देखी जाती है कि यहां उत्तेजना है, यहां व्यवहारिक स्तर के ऊपर तीव्रता है। किंतु हम ये भूल जाते हैं कई बार कि मंगल की स्थितियां आध्यात्मिक चेतना को बृहस्पति की राशि में विराजित होकर व्यक्ति के ज्ञान को व्यवहार में परिभाषित करने वाली होती है। लंबे समय से आप जॉब में सक्रिय नहीं हो पाए थे, ये समय आपके लिए बिना कॉम्प्रोमाइज के संभावनाएं बना रहा है, पराक्रम में वृद्धि की दृष्टि को दिखा रहा है। व्यापारिक जीवन के अंदर जो आपको अचीव करना है उसके सारे ही लेवल यहाँ मंगल बहुत आसानी से देते हुए नजर आ रहे हैं। और वहीं पर आप ये भी ध्यान दीजिएगा कि अनुभव की बनिस्पत यहाँ ऊर्जा की ज्यादा आपको आवश्यकताएं रहेंगी। शुक्र आपकी इंट्यूटिव पावर को लगातार बढ़ाते चले जाएंगे।
तो वहीं दशमेश यहाँ नवम भाव के भीतर हैं, तो इसी वजह से आपके लिए ये जो योग कारक स्थिति बनी हुई है, यहाँ आपकी इच्छा शक्ति में लगातार वृद्धि रहेगी। प्रबंधन संबंधी कामकाज बहुत अच्छे से आगे बढ़ाने वाले होंगे। पिता नौकरी कर रहे थे, आपने भी लंबे समय तक नौकरी की है, अब पिता एक रिटायरमेंट की एज की तरफ हैं, आप उनके साथ में किसी व्यापार में संलग्न होना चाहते हैं, आपके पास में प्रोजेक्ट है, हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं कि उनके सामने रखें, पूरी ताकत के साथ में उस पोजीशन को उनके सामने रखिएगा और आप अपने लिए रिजल्ट के बेस को बहुत आसानी से लेकर आते चले जाएंगे। और वहीं पर जो हमारे लिए एक तरह से वर्किंग एक्सपर्टीज होती है, वो आपको अपने नौकरी पेशा जीवन में, व्यापार में एक अलग एज देने वाली होगी। ये इंडिकेशन पूरे तरीके से पॉजिटिव कहा जा सकता है। तो वहीं एकादश के राहु पुण्य फलों का उदय करने वाले होते हैं। इसी वजह से कर्क राशि के लिए जो ये अप्रैल 2022 तक का समय है, ये पुण्य फलों के उदय का समय है। व्यक्ति अपने कर्म के आधार पर कई बार भाग्य पे भरोसा करके रिस्क लेता है, किंतु जब उसके पूर्वजों के पुण्य फल उदय हो रहे हों तो और अच्छे से वो अपने कामकाज में निखर कर आ पाता है। स्वयं को बिखेरना, जोड़ना, जोड़कर अनुभव के साथ में मां लक्ष्मी की कृपा को प्राप्त करना, ये सारी ही संभावना यहां आपके लिए इंगित। तो वहीं संतान पक्ष को भी व्यापारिक स्तर पर आप जोड़ना चाहते हैं, वो निर्णय आप ले सकते हैं। अटका हुआ रुपया और पैसा प्राप्त होना जो आप भूल चुके थे कि ये रुपया पैसा कभी फिर से प्राप्त भी हो सकता है क्या, ये प्रोजेक्ट कभी एग्जीक्यूशन की तरफ जा भी सकता है क्या, वहां पर आपके लिए अच्छी स्थितियों का निर्मित होना अपने आप में बहुत ज़्यादा बेहतर है और ये गतिविधियां यहाँ नजर आ रही है। तो वहीं जो द्वादश भाव के अधिपति हैं ये भी चतुर्थ के भीतर रहेंगे। इसी वजह से मानसिक स्तर के ऊपर जो भी कोर्ट केसेस आदि चल रहे हैं वो आपको ज़्यादा परेशान करने वाले हो सकते हैं। सम्यक समाधान की ओर आपको जाना चाहिए। विदेश संबंधी कार्य जो कि कमीशनिंग आदि के साथ में जुड़े होते हैं, वहां पर भी प्रॉफिटेबल अप्रोच आपके लिए निरंतर तौर पर बनी रहेगी। हृदय के भीतर किसी भी तरीके की एंग्जाइटी है उसको जितना साइडलाइन करके आप चलते हैं उतना ही अपने जीवन को एक नया आधार आप देते चले जाएंगे। तो ये था कर्क राशि के जातकों के लिए नवंबर 2020 का मासिक राशिफल। शिव उपासना और आराधना के साथ में आप निरंतर इस महीने में गतिमान रहिएगा। माँ लक्ष्मी का जब ये त्यौहार और महापर्व सामने हो तो हम श्री सूक्त का पाठ ज़रूर करने वाले हों उस अमावस्या रात्रि अंतराल में, जो दीपों की चेतना है मन के भीतर भी जागृति के स्तर को बढ़ाती चली जाए। इन्हीं कामनाओं के साथ में इस महापर्व की कोटिशः शुभकामनाएं और हृदय से आभार।